Hello students, my name is Geetanjali Inderia, welcome to Step Up Academy. और आज पढ़ने वाले हैं हम कक्षा दसवीं Hindi Kshitij का पाठ नौ संगतकार। अब ये संगतकार कौन? जिनकी हम संगति में रहते हैं, बिल्कुल सही। जो हमारे मित्र होते हैं, बिल्कुल सही। जिनसे मित्रता हम करते हैं, बिल्कुल सही। भाई संगतकार वही है जिनकी संगत में हम आ जाते हैं। यहाँ संगतकार जो बोला गया है, ये पिक्चर देखिए जरा, यहाँ पर आपको क्या दिखाया जा रहा है? कुछ कोई गा रहा है, कोई बजा रहा है, दो लोग गा रहे हैं, मतलब ये बजाते हुए, गिटार बजाते हुए गा रहा है। तो संगतकार में ये क्यों आए हैं? आपको क्या समझ में आ रहा है? ये मित्र मंडली है। हाँ, मित्र मंडली होगी भाई, कोई ड्रम वाला पूरा स्टूडियो सजा हुआ है, ये ड्रम की मतलब पूरा आ, गाने वाली जो है एक टीम है। तो संगतकार नाम यहीं से आधारित लिया गया है, या ये पाठ जो है इस पे ही आधारित है कि जब कोई गायक गाना गाता है, मुख्य रूप से जो गाना है, जिसके सामने माइक है, बाकी चार चार के यदि ग्रुप लगे, ग्रुप सॉन्ग जब चल रहा है, चार चार लोग हैं, उनके बीच में एक माइक है। अब गाने वाले के साथ इतने लोग क्यों हैं कि जब गाना गाना जो मुख्य गायक है, जब उसका स्वर कहीं धीमा पड़ जाए, लगातार वो कब तक खींचेगा, तो उसके स्वर में स्वर मिलाने के लिए या उसके स्वर को और निखारने के लिए या दबे स्वर को बाकी लोग उठाते हैं, तो जो उठाने वाला काम करते हैं बाकी लोग, उनको कहा गया है संगतकार। तो यहाँ पर कवि ने एक कविता रची है जहां पर संगतकार का बड़ा महत्व है, क्योंकि अभी तक हम क्या है, मुख्य गायक को सुनते रहते हैं। हमने पीछे जो म्यूजिक दे रहे हैं, म्यूजिक के ताल पर जो उसके गाने स्वर से मिला रहे हैं, ये इन सबको तो हम भूल जाते हैं। हम जिसने गाना गाया है, आप इतने सारे गाने सुनते हो, आप हमेशा से सुनते आ रहे हो, आपको उनके गायक के नाम याद हैं, या फिर उस हीरो का नाम याद होगा जिस पर वो गाना पिक्चराइज हुआ है या गाना वो गाया गया है, तो आपने वो गायक गाना जिस पर डाला आपको हीरो याद है, ज्यादा हुआ तो आपको गायक याद हो जाता है, पर उसके साथ कौन लोग खड़े थे नहीं पता, किसने कौन सा वाद्य यंत्र बजाया आपको नहीं पता, क्योंकि हम उन्हें याद ही नहीं रखते। तो कवि ने यहाँ पर उन्हीं लोगों की बात की है जो मुख्य गायक के साथ अपनी ताल लिए बैठे होते हैं या अपनी ताल सजाते हैं उनके साथ। जब मुख्य गायक कहीं कमजोर पड़ने लगता है, जब उसका गला खिंच खिंच कर बिल्कुल फटने जैसा लगता है, उस समय जो अन्य गायक होते हैं जो उसका साथ दे रहे थे, वो वहां साथ देते हैं और एक नई ताल, मतलब ताल वही रहती है, मतलब ऊपर से ताल को उठा देते हैं। तो उस बुझते हुए गले को, बुझते हुए कहेंगे, या उस दबते हुए गले को जो सहारा देते हैं, वो है संगतकार। तो यहाँ संगतकार का वही अर्थ है, इसलिए यहाँ पर ये पिक्चर आपको दिख रही है। अब आगे देखते हैं, संगतकार जो एक कविता लिखने वाले कवि हैं वो हैं मंगलेश डबराल। मंगलेश डबराल जी ने इतनी इन्होंने अपनी सोच को आगे बढ़ाया कि जहां लोग सोच ही नहीं सकते, उनके बारे में लिखेंगे ही नहीं, उनके बारे में हम देखते ही नहीं, उनको हम याद ही, हम उन्हें याद ही नहीं रख पाते, तो उनके बारे में यहाँ पर दिया गया है। तो यहाँ है कवि परिचय है, पत्रकार से साहित्यकार बने मंगलेश डबराल का। पत्रकार थे पहले ये, ठीक, पत्रकार थे, पत्रकार से ये बने साहित्यकार। साहित्यकार बने मंगलेश डबराल का जन्म सन 1948 में टिहरी गढ़वाल उत्तरांचल, उत्तरांचल में ये जगह है, के काफल पानी गांव में हुआ था। शिक्षा दीक्षा हुई देहरादून में, बड़ी अच्छी जगह पढ़े थे ये तो। दिल्ली आकर हिंदी पेट्रियल प्रतिपक्ष और आसपास में काम करने के बाद भोपाल में भारत भवन से प्रकाशित होने वाले पूर्व ग्रह में सहायक संपादन हुए। तो जो भोपाल भवन, जो सॉरी यहाँ पर भोपाल में जो भारत भवन से जो प्रकाशित होती थी पूर्व ग्रह में ये संपादक हुए। देहरादून में इनकी शिक्षा हुई। 1948 में इनका जन्म हुआ था। जन्म हुआ था इनका टिहरी गढ़वाल उत्तरांचल के काफल पानी गांव में। फिर इलाहाबाद और लखनऊ से प्रकाशित अमृत प्रभात में भी कुछ दिन नौकरी की। जो वहां से पत्रिका निकलती होगी, जो संपादन होता होगा इलाहाबाद और लखनऊ में अमृत प्रभात, उसमें भी इन्होंने काम किया। उन्नीस सौ तिरासी में जनसत्ता अखबार में साहित्य संपादक का पद संभाला। मतलब पत्रकार का बहुत यहाँ भूमिका निभाई उन्होंने कि उन्नीस सौ तिरासी में जनसत्ता जो अखबार था उसमें भी इनका योगदान रहा और वहां पर भी संपादक का पद इन्होंने संभाला डबराल जी ने। फिर कुछ समय बाद सहारा समय में संपादन कार्य करने के बाद आजकल वे नेशनल बुक ट्रस्ट से जुड़े हुए हैं। तो वर्तमान में वो कहाँ से जुड़े हैं? नेशनल बुक ट्रस्ट से ये जुड़े हुए हैं। 1948 में जन्म हुआ, उन्नीस सौ तिरासी तक आते आते ये कहाँ आ गए? ये साहित्य संपादक जनसत्ता अखबार में साहित्य संपादक के रूप में रहे। वर्तमान में ये कहाँ है? तो वर्तमान में नेशनल बुक ट्रस्ट में से ये जुड़े हुए हैं। तो देखिए, जिनका काम पत्रकारिता, साहित्यकारिता ये सब रहता है ना, वो हमेशा कहीं ना कहीं ऐसी पत्रिका, ऐसे अखबार से जुड़े होते हैं, ये उससे खाली नहीं बैठते हैं। और ये बहुत अच्छी बात होती है कि जिस क्षेत्र में हम आना चाहिए था उस क्षेत्र में लंबे समय तक जुड़े रहो, हमारा खुद का अनुभव भी बढ़ता जाता है। इनके चार कविता संग्रह <clears throat> प्रकाशित हो चुके हैं। वे इस प्रकार हैं: पहाड़ पर लालटेन, घर का रास्ता, हम जो देखते हैं और आवाज भी एक जगह है। तो ये इनके क्या है, कविता संग्रह है। साहित्य अकादमी पुरस्कार पहल सम्मान से सम्मानित मंगलेश की ख्याति अनुवादक के रूप में भी है।
मंगलेश की कविताओं के भारतीय भाषाओं के अतिरिक्त अंग्रेजी, रूसी, जर्मन, स्पानी, पोलस्की, बल्गारी भाषाओं में भी अनुवाद प्रकाशित, यहाँ पर इनके अनुवाद प्रकाशित हैं। तो ये क्या है, इन्होंने कविताएं लिखी हुई हैं, साहित्य अकादमी पुरस्कार और पहल सम्मान से ये सम्मानित हैं और अनुवादक के रूप में ये सम्मानित हैं। इनकी कविताओं में जो मुख्य तौर पर अंग्रेजी है, रूसी है, जर्मनी है, स्पानी, पोलस्की, बल्गारी भाषाओं में भी इनके अनुवाद हैं। मतलब कितनी भाषाओं का इनको ज्ञान प्राप्त है। कविता के अतिरिक्त वे साहित्य, सिनेमा, संचार, संचार माध्यम और संस्कृति के सवालों पर नियमित लेखन भी करते हैं। इनकी लेखनी अभी भी बंद नहीं हुई, लिखते रहते हैं। कहाँ जब साहित्य की बात हो, सिनेमा की बात हो, कहीं संचार माध्यम की कोई बात हो या संस्कृति के सवाल, इन पर इनकी लेखनी चलती रहती है। मंगलेश की कविताओं में सामंती बोध एवं पूंजीवादी छल छद्म दोनों का प्रतिकार है। उन्होंने सामंती जो भाव, जो विचारधारा चल रही है, जो उसके उसके विरोध में, और पूंजीवादी जो छल छद्म कपट ये चलते हैं, इसके में उन्होंने प्रतिकार किया है। वे यह प्रतिकार किसी शोर शराबे के साथ नहीं बल्कि प्रतिपक्ष में एक सुंदर सपना रचकर करते हैं। चिल्लाकर या चीख कर या आंदोलन करके नहीं, कुछ ऐसी रचनाओं से वो इनका प्रतिकार करते हैं। ऐसी जो ये सामंती बोध और ये पूंजीवादी है, इन इन सब का क्या करते हैं, वो इस तरीके से विरोध करते हैं। वे अब आगे है, बल्कि प्रतिपक्ष में एक सुंदर सपना रचकर करते हैं। उनका सौंदर्य बोध सूक्ष्म और भाषा पारदर्शी है। मतलब उन्होंने यदि किसी विषय के बारे में लिखा है तो बहुत सूक्ष्मता से, बहुत गहराई से उसका अध्ययन किया है। तो इनका जो सौंदर्य बोध है बहुत ही सूक्ष्म है और भाषा क्या है, पारदर्शी, मतलब सबकी समझ में आने वाली भाषा है। आगे है कवि श्री मंगलेश डबराल जी ने जी के अनुभूति के अनुभूति के धनी थे। देखिए, जिन्होंने इतनी जगह कार्य किया हो वो अनुभव के धनी कैसे नहीं होंगे। तो वो अनुभूति मतलब जो भी उन्होंने अनुभूति, जो भी उन्होंने एहसास किया उसका अनुभव था उन्हें, तो अनुभूति के धनी थे। इन्होंने व्यक्तिगत अनुभूति के आधार पर अपनी संवेदना प्रकट की है। उनकी कविताओं में पूंजीवादी व्यवस्था के प्रति आक्रोश है। पूंजीवादी व्यवस्था, धनपतियों की व्यवस्था, ये धनाढ्य लोग हैं उनकी जो, जो व्यवस्था अपने अनुसार वो चलाते हैं, तानाशाही वाली, उसके विरोध में इन्होंने हमेशा अपने भाव प्रकट किए हैं। इनकी कविताओं में परंपरागत किसी शास्त्रीय मान्यता के प्रति कोई आस्था नहीं है। मतलब इन्होंने ऐसा नहीं कि किसी बात को लेकर ये चले हों। पुरानी पुरानी परंपराओं को निरर्थक मानकर अभिव्यक्ति के लिए नए नए प्रयोगों को स्थान दिया है। इन्होंने रूढ़िवादी प्रथा नहीं चलाई कि जो जो भाषा चली आ रही है, जो कहानियां चली आ रही है, जो बातें चली आ रही, इन्होंने अपने काव्यों में, अपनी रचनाओं में कुछ अलग नए नए रूप, नए नए प्रयोगों को स्थान दिया। इस प्रकार कवि नवीनता का पुजारी है, कुछ नया लाना चाहता है। पुराने उपमान और प्रतीक को कवि को निर्जीव से लगते वो कह रहे हैं कि हम नहीं, पुराने जो लेखक और कवि करते आ रहे हैं, किसी का उपमान मतलब किसी का किसी पर आरोप कर देना, ये मुझे निर्जीव प्रतीत होते हैं, मैं इस तरीके का प्रयोग नहीं करता।
इनकी कविताओं में गद्यात्मक मुक्त छंद है नए नए प्रतीक हैं, अनुभूति की छटा है। तो मुक्त छंद है इनके में। नए नए प्रतीकों का, इससे उन्होंने कहा कि पुरानी रूढ़िवादी को नहीं लिया नए नए प्रतीकों का प्रयोग है और अनुभूति की छटा है। मतलब जो इन्होंने अनुभूत किया, जो उन्होंने एहसास किया, उसके भाव यहाँ पर दिखते हैं। इनकी भाषा सहज है, सरल है, क्योंकि पारदर्शी है, समझ में आ जाती है। दैनिक जीवन में बोले बोले जाने वाले शब्दों को ही उन्होंने अपनी कविताओं में स्थान दिया है, कविताओं का माध्यम बनाया है। भाषा को कहीं भी द्रोह नहीं किया। देखिए, पारदर्शी एक शब्द, पारदर्शी अपने आप में पूर्ण है कि भाषा सरल है, सहज है, कठिनता से दूर है और ऐसी भाषा जो सामान्य बोलचाल में आती वही पारदर्शी है जो हम हम और आप समझ पाते हैं। फिर दुरूह नहीं होने दिया। सहजता से भाव समझ में आने वाले शब्दों का प्रयोग थे वो पारदर्शी मैंने कहा ना, पूरा पैराग्राफ उसी का एक व्याख्यान है। जहाँ पूंजीवाद का विरोध हुआ है, वहाँ कविता में व्यंग के दर्शन होते जहाँ उन्होंने जहाँ जहाँ विरोध का भाव प्रकट किया, आक्रोश का भाव प्रकट किया, उन्होंने वहाँ वहाँ व्यंग के रूप में व्यक्त किया है उसको। इनके काव्य में वर्णात्मक शैली का प्रयोग है, उन्होंने वर्णात्मक शैली ली है, वर्णन का प्रयोग किया है ज़्यादातर। तो ये इनकी भाषा शैली हुई। अब आता है यहाँ से पाठ। तो आपने जो अभी कवि के बारे में, मंगलेश जी के बारे में देखा कि मंगलेश जी 1948 में जन्म हुआ, फिर उन्होंने पत्रिकाओं के संपादन में, अखबार में, वर्तमान में ये जो ट्रस्ट से जुड़े हुए हैं, नेशनल जो बुक ट्रस्ट उससे जुड़े हुए हैं ये। साथ ही इनकी जो कविताएँ हैं वो बताएँगी, इनकी भाषा सरल, सहज, पारदर्शी है, अनुभूति रूप, अनुभूति का यहाँ पर मतलब उन्होंने अपनी अनुभूति के आधार पर वर्णन है। साथ ही इन्होंने बताया कि <clears throat> इन्होंने इनके उसमें जो जीवन परिचय है उसमें दिया गया है कि ये नए नए प्रतिभानों का प्रयोग करते हैं, पुरानी रूढ़िवादी को लेकर नहीं चलते, तो ये इनका पूरा जीवन परिचय का सार हो गया। अब है पाठ का सार। पाठ का सार भी थोड़ा सा लंबा इसलिए क्योंकि मैं चाहती हूँ कि पाठ का सार आपको मैं शॉर्ट में ना देके ये बता पाऊँ कि आखिर आखिर हर एक अंतरे में क्या क्या बात कही गई है जिसको सार के रूप में समेटा गया है। संगतकार कविता में कवि ने उन कवियों के महत्व को दर्शाया है जो मुख्य गायक के स्वर के स्वर में स्वर मिलाकर उनके स्वर को गति प्रदान करते हैं। एक मुख्य गायक गा रहा है तो अन्य जो गायक है जो उनके स्वर में गति प्रदान कर रहे हैं, यदि मुख्य गायक थोड़ी सांस लेने के लिए रुक जाता है तो आप समझ नहीं पाते क्योंकि बाकी लोग उसके स्वर में गति दे रहे हैं। संगतकार मुख्य गायक को उस समय सहारा देता है जब उसका स्वर भारी होने लगता है मुख्य गायक का। कभी कभी संगतकार मुख्य गायक को उस जगह उस समय उत्साह प्रदान करता है जब स्वर बिगड़ने लगते हैं, आत्मविश्वास मुख्य गायक का डगमगाने लगता है। इस प्रकार संगतकार सदैव मुख्य गायक की आवाज में अपनी आवाज मिलाए रखता है। मुख्य गायक किसी अंतरे की जटिल तानों में जब उलझ जाता है, कहीं खो जाता है, तो उनको जो वापस लाने के लिए काम करते हैं, भटक जाता है, तो संगतकार क्या करते हैं, उस अंतरे की मुख्य पंक्ति को पकड़े रखते हैं, संभाले रखते हैं। संगतकार की ऐसी भूमिका होती है जैसे मुख्य गायक के बिखरे और छूटे हुए सामान को समेट कर इकट्ठा करके जो चलता है, क्या बात कही है, वो संगतकार है।
कई बार मुख्य गायक गाते गाते कहीं अपनी पंक्ति में खो गया तो मुख्य पंक्ति जो थी वो संभाले रहते हैं संगतकार। तो संगतकार का जो काम होता है वो यही कि मुख्य गायक से जो सामान छूट गया है, मतलब जो लय ताल कहीं छूट गई है, उस लय ताल को समा समेट कर इकट्ठा करके जो चलता है वो है संगतकार। कभी मुख्य गायक के तार सप्तक, मतलब उसके स्वर ताल गाते गाते बिखरने लगते हैं, उसका स्वर उसका साहस कहीं डगमगाने लगता है, तब संगतकार अपने स्वर से उसके डगमगाते हुए उस साहस को बल प्रदान करता है, उसकी आवाज को बल देता है, उसका आत्मविश्वास बनाए रखता है कि इसका मुख्य गायक का। कभी-कभी संगतकार उसकी आवाज के साथ अपनी आवाज इसलिए भी मिलाता है कि उसे अकेलेपन का आभास ना हो कि वो अकेला गा रहा है। तो संगतकार का इतना रोल है जिनको हम याद नहीं रखते हैं। गाए गए, मतलब जो गाए गए, जो गाना गाया गया है, उस राग को पुनः गाने के लिए वो प्रेरित करता है। साथ में संगतकार को यह हिचक, संकोच भी होता है कि कहीं मुख्य गायक से मेरी आवाज तेज ना हो जाए। देखो जरा, संगतकार जैसे मैं मान लो गाना गा रही हूँ, अब मैं तो नहीं गाऊंगी, खैर आवाज ही नहीं है, फिर भी मान लेते हैं कि मैं गाना गा रही हूँ, यहाँ मेरा ग्रुप खड़ा हुआ है, तो यहाँ माइक रखा है और पांच लोग हैं, यहाँ माइक रखा और पांच लोग हैं और मुख्य माइक जैसे सामने मेरे हैं, तो मैं जहाँ लड़खड़ाऊंगी या मुझे लगेगा मेरा गला दुखने लगा है, मैं थोड़ी शांत पड़ी, इनको समझ में आ जाएगा और इनका स्वर ऊपर की तरफ जा रहा है। लेकिन जब हम साथ में गा रहे हैं उस समय संगतकार को ये लगता है कि मुख्य गायक से आगे हमारी आवाज ना निकल जाए, ये तालमेल भी वो बना के रखते हैं। तो कवि के अनुसार संगतकार स्वर को नीचा रखता है, उसकी यह उसकी विफलता नहीं है, ये उसका क्या है, एक प्रकार से अपने मुख्य गायक के प्रति आदर और एक मनुष्यता का भी प्रतीक है और एक त्याग का भी प्रतीक है। वो अपनी आवाज को नहीं बढ़ाना चाहता, नहीं मुख्य गायक यहाँ ये है तो मेरी आवाज धीमी रहे। ये विफलता का नहीं बल्कि मनुष्यता का और त्याग का प्रतीक होता है। तो संगतकार का गुण, वाह, ये तो हमने नहीं सोचा था। अब यहाँ से आते हैं हम कविता पर। कितने सारे ऐसे शब्द मिलेंगे कि आपको लगेगा कि हाँ इतना सोच सकता है कवि, जहां तक हम नहीं पहुंच पाते वहां तक सच कवि पहुंच जाता है। मुख्य गायक के चट्टान जैसे भारी स्वर का साथ देती वह आवाज सुंदर कमजोर कांपती हुई थी। वह मुख्य गायक का छोटा भाई है या उसका शिष्य या पैदल चलकर सीख कर आने वाले दूर का कोई रिश्तेदार, सीखने आने वाले दूर का कोई रिश्तेदार। मुख्य गायक की गरज में वह अपनी गूंज मिलाता आया है प्राचीन काल से। गायक जब अंतरे की जटिल तानों के जंगल में उलझ जाता है, अब आगे आएंगे, पहले इसको देख लेते हैं। मुख्य गायक के चट्टान, जब मुख्य गायक की आवाज चट्टान जैसी भारी होने लगती है, भारी स्वर होने लगते हैं, तो साथ देती है वह आवाज कौन? संगतकार। सुंदर कमजोर कांपती हुई थी, तो साथ देती है उन संगतकारों की आवाज जो सुंदर तो है लेकिन थोड़ी धीमे गाते, कमजोर है।
वह मुख्य गायक का छोटा भाई, या तो हम उसे मुख्य गायक का भाई भी कह सकते हैं, उस संगतकार को जो खड़े हुए हैं, या उनका शिष्य भी कह सकते हैं कि मुख्य गायक और ये सारे उसके शिष्य खड़े जो उससे सीख रहे हैं, या ऐसा कह सकते हैं कि पैदल चलकर कोई सीखने वाला मुख्य गायक के पास आया हो। मुख्य गायक की गरज में वह अपनी गूंज मिलाता, मतलब मुख्य गायक जो गरज, मतलब जो गरज रहा है, मतलब गरजना वो गरजना नहीं, गा रहा है, उस गाने की धुन में जो अपनी गूंज, अपनी आवाज को मिला देता है संगतकार, ये काम प्राचीन काल से होता चला आ रहा है। एक पंक्ति मैंने गाई, चा एक एक बाकी लोगों ने रिपीट किया, मैंने एक अंतरा गाया, फिर पुरानी सबसे पहले वाली पंक्ति को दोहरा दिया। इससे क्या फायदा क्या होता है, जो मुख्य गायक है उसको थोड़ी राहत मिल जाती है, उसको उतना खींचना नहीं पड़ता है, लय और ताल से उसका जुड़ाव हो जाता है। तो यहाँ पर क्या है कि प्राचीन काल से जब गायक जब अंतरे की जटिल तानों के जंगल में, मतलब प्राचीन का गायक जब अंतरे की, अंतरे की मतलब जो अंतरा गा रहा है, जो पैरा गा रहा है, कई बार उसकी तान में, उसकी लय, उसके स्वर में जब वो उलझ जाने लगता है तो क्या होता है, देखिए मैंने अभी सार में अपन ने देखा, खो चुका होता है, उलझ जाता है, कहीं ना कहीं ताल लय में खो जाता है, या अपने ही सरगम को लांग कर, या अपने ही सरगम मतलब ताल को, जिस ताल में वो गा रहा था, कई बार ताल से बाहर जाने लगता है, चला जाता है, भटकता हुआ एक अनहद में, जब वो अपने ही एक धुन में कहीं भटक जाता है, तब संगतकार ही स्थायी को संभाले रखता है, तब संगतकार उस लय को संभाल कर बढ़ता है आगे। तो जब कभी मुख्य गायक अपने ही ताल में, अपनी ही ताल से आगे निकल जाता है, कहीं खो जाता है, कहीं अपने में ही गाने लगता है, उस समय मूल भाव को या मूल ताल को लेकर चलता है संगतकार। जैसे समेटता हो मुख्य गायक का पीछे छूटा हुआ सामान। कैसे है ये संगतकार? ऐसा लगता है कि जैसे गा, गायक ने अपना जो सामान छोड़ दिया, मतलब जो लय ताल सुर छोड़ चुका है, उस लय ताल सुर, सुर को समेटे हुए है संगतकार, समेट कर उसे आगे की तरफ ले जा रहा है संगतकार। वो जैसे याद दिलाना होता है उसका बचपन जब वह नौ सिखिया था, तो वो उन जैसे वो छूटा हुआ सामान और जैसे याद दिलाना दिलाता हो उसका बचपन जब वो नौ सीखिया था। तो जब ये नौ सीखिया थे तब किस तरीके से मुख्य गायक के साथ रहते थे और मुख्य गायक के साथ किस तरह से काम करते थे, या वैसे कि मुख्य गायक भी जब नौ सीखिया था तो उसको कैसे अपना सामान समेटना पड़ता था, ये दोनों ही बातें लागू हो जाती हैं। आगे देखते हैं। अब यहाँ पर अर्थ आया है उस पूरी पंक्तियों का जो अभी हमने पढ़ी है। कवि ने मुख्य गायक के स्वर में स्वर मिलाने वाले उस संगतकार के महत्व को दर्शाते हुए कहा है। यहाँ पर एक पैराग्राफ जो कि सही रूप से जमाया गया है कि कवि ने मुख्य गायक के स्वर में स्वर मिलाने वाले संगतकार के बारे कोई महत्व दर्शाते हुए कहा है कि जब मुख्य गायक अपने चट्टान से भी भारी स्वर में गीत गाता है, तब संगतकार उसको सहारा देता है। संगतकार की मुख्य आवाज या मुख्य संगतकार की आवाज मुख्य गायक की अपेक्षा सुंदर, कमजोर और कांपती हुई तो होती है, कमजोर होती है थोड़ा, उतना तीव्र नहीं गा पाता। संगतकार गायक का छोटा भाई हो या शिष्य हो या ऐसा लगता है कोई दूर का रिश्तेदार हो, यह रिश्तेदार संगीत सीखने आया हो कहीं से पैदल चलकर, यह संगतकार पुराने समय से मुख्य गायक के साथ गाता आ रहा है। मुख्य गायक संगीत की कठिन तानों में जब भटक जाता है, अर्थात स्वर के साथ जब नहीं गा पाता है, तब संगतकार ही अपने स्वर से उसे संभालता है। कभी मुख्य गायक इतना भटक जाता है कि वो अपनी अनहद की गूंज में, अपनी ही स्वर ताल की गूंज में लड़खड़ा जाता है, तब संगतकार ही अंतरा को गा गा कर स्थिति को संभालता है। इस भूमिका का निर्वाह करते हुए ऐसा लगता है जैसे मुख्य गायक अपना कहीं सामान छोड़कर आया हो और उसे ऐसा करके वह मुख्य गायक को यह एहसास कराने की कोशिश करता है कि वह भी कभी ऐसा ही करता था जब वह नौ सेखिया हुआ करता था। तो कि मुख्य गायक ऐसा ही था, ऐसे ही सामान को छोड़ देता जब नौ सीखिया था। कई बार लय ताल गोल हो जाते थे, जैसे आज भी मंच पर हो रहे हैं। तो कहीं ना कहीं ये बात एहसास दिलाती है कि ऐसा करके वह मुख्य गायक को यह एहसास कराने की कोशिश करता है कि वह भी ऐसा ही करता था जब वह नौ सीखिया हुआ करता था। मतलब जब ये संगतकार भी इस तरीके के भाव लाते थे, इस तरीके के काम करते थे, लय ताल को छोड़ देते थे जब नौ सीख, नौ सीखिया मतलब नौ सीखिया मतलब जो नया नया सीखता है उसको कहते हैं नौ सीखिया। आगे है इससे संबंधित जो आपने अभी पैराग्राफ पढ़ा है, जो अंतरा पढ़ा है, उससे अंतरा से संबंधित है। भट प्रश्न है, भटके स्वर को संगतकार कब संभालता है? तो भटके स्वर को संगतकार कब संभालता है? जब मुख्य गायक कहीं अपने ही लय और धुन में डूब जाता है। अभी आगे देखते हैं, मुख्य गायक का, गायक पर इसका क्या प्रभाव पड़ता है? तो मुख्य गायक क्या है फिर अपने स्वरों को संभाल भी लेता है। अब आगे देखिए, भटके हुए स्वर को संगतकार तब संभालता है जब गाते गाते गायक गीत के बीच अंतरे के जटिल तान रूपी जंगल में कहीं खो जाता है। तो हम ऐसा और भी साधारण भाषा में कह सकते हैं कि जब गाते गाते जो मुख्य गायक है वो अपनी ही लय ताल में कहीं खो जाता है, अपने ही अंतरे में खो जाता है, तब सरगम की सीमा, और सरगम की सीमा मतलब आप, आप पद से ले सकते हैं, सरगम की सीमा, सीमा लांघ लेता है, मतलब लय ताल को जब भूल जाता है तब और कहीं अपने ही अनहद में भटक जाता है, तब संगतकारों से संभालता है। और इसका मुख्य गायक पर यह प्रभाव पड़ता है कि उसे क्या मिल जाता है, सहारा मिल जाता है, उसका गायन प्रभावपूर्ण बना रहता है। ये ये प्रभाव होता है जब संगतकार मुख्य गायक के सुर ताल को संभाल लेता है, जब वो कहीं भूल जाता है, भटक जाता है, अपने ही तान में उलझ जाता है, तब संगतकार अपनी आवाज देकर उसे संभालता है। इससे मुख्य गायक पर क्या प्रभाव पड़ता है कि उसका ताल, उसके स्वर स्वर जो हैं वो सही रूप से चलते हैं, उन स्वरों को सहारा मिल जाता है और उसके गाने पर भी प्रभावशाली प्रभाव पड़ता है। मतलब उसका गाना भी कैसा हो जाता है, प्रभावपूर्ण हो जाता है। अगला प्रश्न यहीं से है कि यहाँ नौ सीखिया किसे कहा गया और किस संदर्भ में कहा गया है। तो यहाँ पर नौ सीखिया मुख्य रूप से मुख्य गायक को कहा गया है, क्योंकि मुख्य गायक जब नौ सीखिया होता तब ऐसा कर जाता था। तो नौ सीखिया मुख्य गायक को कहा गया है। जब वह बचपन में संगीत की शिक्षा दीक्षा ले रहा था तब वह कभी किसी, मतलब तब वह भी किसी मुख्य गायक का संगतकार हुआ करता था और उसी तरह मुख्य गायक के स्थायी राग, लय, ताल को संभाल कर सीखने का प्रयास करता था और मुख्य गायक को भटकने से बचाता था। तो यहाँ पर संगतकार ने जो किया है, संगतकार ये एहसास दिलाना चाह रहे कि तुम भी कभी नौ सीखिया थे तो ऐसा करते थे। तो नौ सीखिया मुख्य रूप से कहा गया है मुख्य गायक को, क्योंकि जब गायक बचपन में शिक्षा दीक्षा ले रहा था संगीत की और जब वह भी संगतकार हुआ करता था तब वह भी इस तरह मुख्य गायक के छोटे हुए लय ताल को समेट कर आगे बढ़ता था, तो और समेट कर संभाल कर सीखने का प्रयास करता था। तो इसलिए ये मुख्य गायक के लिए कहा गया है, जब वो भटकने से वो और उन्हें भी वो मुख्य गायक बचाता था। संगतकार की भूमिका का महत्व कब सामने आता है? संगतकार की भूमिका का महत्व बिल्कुल जब गायक कहीं उलझ गया हो, कुछ लय ताल छूट गए हो, स्वर भारी हो गया हो, है ना, उस समय संगतकार का पता चलता है। देखिए जरा, संगतकार की भूमिका का महत्व यूं तो हमेशा से होता आया है और होता रहेगा भी, पर विशेष रूप से तब होता है जब मुख्य गायक अंतरे की जटिलता में कहीं तान खो बैठता है। ठीक, अपने सरगम को, अपनी लय ताल को लांग कर जब वह किसी और ही जंगल में या और ही गूंज में चला जाता है, या हम जंगल ना लेके कहीं अपनी ही धुन में कहीं चला जाता है। अच्छा, दो ही थे, चलिए देखिए। तो कब कब मतलब इसका समझ में आता है जब वह कहीं पर भी जटिल तान में खो जाता है या उसमें उलझ जाता है, अपने ही सुर लय ताल से जब वो बाहर निकल जाता है तब उस समय संगतकार उसे बचा के रखता है। तो संगतकार का महत्व तब सही मालूम होता है। अथवा ओके, अब वह अपनी गूंज मिलाता आया है प्राचीन काल से, ये भी भाव स्पष्ट कीजिए। किस तरीके का भी आ सकता है कि संगतकार अपना लय ताल जो भाव है वो मिलाता चला आ रहा है।
अगला है, वह अपनी गूंज मिलाता आया है प्राचीन काल से का भाव स्पष्ट कीजिए। वह अपनी गूंज मिलाता आया प्राचीन काल से, किसके लिए बोला गया है? तो संगतकार के लिए बोला गया है कि प्राचीन समय से हमेशा से ही मुख्य गायक के साथ संगतकार का एक रोल रहा है, अहम भूमिका रही है और हमेशा से ही संगतकार गायक के साथ अपना गूंज अपने स्वर ताल मिलाता आया। तो वह गूंज मिलाता आया है प्राचीन काल से ही, ये मुख्य गायक का साथ देता आया है। मतलब ये इसका अर्थ है कि वह अपनी गूंज मिला प्राचीन काल से ही वो मुख्य, ये किसके लिए का भाव स्पष्ट कीजिए, तो वो प्राचीन काल से ही लंबे समय से ही जो मुख्य गायक है उसका साथ देता हुआ चला आया है, उसका साथ उसने दिया है। जब वह छूट जाता है कहीं उसका साथ तो वो साथ देते हैं, कहीं जब वो कहीं अंतराल उसका छूट जाता है। मुख्य गायक के अंतरे की जटिल तान में खो जाने पर संगतकार क्या करता है? तो मुख्य गायक के अंतरे की जब जटिल तान में खो जाता है, मतलब मुख्य गायक के, ये यहाँ पर आपको एक इतना छोटा इसलिए है, आप सोच रहे होंगे कि छोटा है क्योंकि यहाँ पर उस पद्य के अंतर्गत अंतर्गत दिया गया है कि अपनी गूंज मिलाता है प्राचीन काल से। भाव ये है कि प्राचीन काल से मुख्य गायक का साथ देता हुआ आया है संगतकार। ठीक, तो अगला अगला है मुख्य गायक के अंतरे की जटिल तान में खो जाने पर संगतकार क्या करता है? तो जब जटिल तान में खो जाता है तो संगत क्या करता है, उस तान को बनाए रखता है, पकड़े रखता है और गाना शुरू करता है। जब मुख्य गायक अंतरे की जटिल तान में खो जाता है तो संगतकार पुनः उस स्वर को मूल स्वर पर वापस आता है और वहां से ही लौटने के लिए उनको भी प्रेरित करता है। किसको? मुख्य गायक को। मतलब वो पुनः अपने मूल स्वर को पकड़े रहता है और संगतकार वहां से गाता है और मुख्य गायक को गाने के लिए भी प्रेरित करता है, उसकी मदद करता है। संगतकार मुख्य गायक को क्या याद दिलाता है? संगतकार मुख्य गायक को क्या याद दिलाता है? उसके स्वर, है ना, और जो गलतियां जहां पर होने की संभावना बढ़ जाती है वो याद दिलाता है, स्वर याद दिलाता है, वो पंक्तियों को जो वर्तमान में पंक्तियां गाई जा रही उनको। जब हमें किसी विषय में विशेषज्ञता हासिल हो जाती है तब उससे विषय में गलतियां होने की संभावना बढ़ जाती है। इसी तरह से मुख्य गायक जब स्थायी पंक्तियों को छोड़कर अन्यत्र गायन में डूब जाता है, मतलब अपनी स्थायी पंक्तियां छोड़कर कुछ और ही गाने लगता है, तब संगतकार स्थायी पंक्तियों को गाकर उसे वर्तमान में लाता है, यथार्थ से परिचित कराता है और उसे बचपन की याद दिलाता है। तो कैसे करता है देखिए कि जब जब वो गाते गाते भूल जाता है, जब किसी गायक को जब विशेषज्ञता हासिल हो जाती है तब भी क्या होता है, उसको उस विषय में कहीं कहीं गलतियां हो जाती हैं, कहीं वो अपनी लय ताल भूल जाता है और उस स्थायी पंक्तियों को छोड़कर कहीं और ही खो जाता है। उस समय संगतकार याद दिलाता है कि वर्तमान में वो क्या गा रहा था और वर्तमान में वो कौन से भाव उसके थे, यथार्थ से वो परिचित कराता है। जब अपने ताल लय को मिलाकर, और उसे बचपन की याद भी दिलाता है कि ऐसे ही थे जब तुम नए सीखे थे। अब आगे इसके अगले पंग, अभी तो वो हमने सारे उस पद्य की पढ़ी हुई थी, अब अगला पद्य है तार सप्तक में जब बैठने लगता है उसका गला। तार सप्तक मतलब लय ताल, लय ताल में गाते गाते जब उसका किसका मुख्य गायक का गला बैठने लगता है, गला दबने लगती है आवाज, प्रेरणा साथ छोड़ती हुई उत्साह अस्त होता हुआ, तब ऐसा उसको जब लगने लगे कि अब प्रेरणा मतलब अब मैं गा नहीं पा रहा हूँ, उत्साह कहीं ढीला पड़ने लगता है, आवाज से राख जैसा कुछ गिरता हुआ, उसे लगता है अब मेरी आवाज उतनी नहीं खिंच पाएगी, आवाज फटने लगती है। तभी मुख्य गायक को ठाठस बनाता, तभी मुख्य गायक को तसल्ली, सांत्वना और उत्साह यहाँ पर देता हुआ कहीं से चला आता है संगतकार का स्वर। तब जब जब अपने ही लय ताल में कहीं वह स्वरों को भूलने लगता है, उसका गला बैठने लगता है, जब वह उसकी प्रेरणा, उसका उत्साह साथ छोड़ने लगती, गला कहीं फटने लगता है, तब कहीं से साथ देता हुआ एक स्वर निकल पड़ता है संगतकार का। कभी कभी वह यूँ ही दे देता है उसका साथ, कभी कभी तो वह ऐसे, क्योंकि उसका तो आदत है संगतकार को गाना ही पड़ेगा, तो कभी कभी तो ऐसे ही साथ देता है यह बताने के लिए कि वह अकेला नहीं। कई बार तो देखिए मुख्य गायक गा रहा है तो उनके स्वर चल रहे हैं धीरे धीरे, तो कहीं तो वो यही बताता है कि आप अकेले नहीं गा रहे हो, हम भी साथ में हैं। लेकिन जब इस तरीके की तान लय छूटने लगती है, गला रुंधने लगता है, उत्साह समाप्त होने लगता है, तब संगतकार की आवाज आकर ये ठाठस बना देती है कि हम लोग हैं, आप घबराइएगा नहीं, आप तब तक सांस लीजिए, हम तब तक स्वर को उठाते हैं। और यह कि फिर से गाया जा सकता है, गाया जा चुका राग, ये बताता है, वो ये संभालता है कि जो राग गाया जा चुका उसे वापस गाना है, उसको फिर से उठाना है। और उसकी आवाज में जो हिचक साफ सुनाई देती है या अपने स्वर को ऊँचा ना उठाने की जो कोशिश है, वो कह रहा है कि कहीं ना कहीं वो गाता तो है, बताता है कि इसको गाना है, लेकिन उसकी आवाज में एक हिचक है कि ऐसा ना हो कि मेरी आवाज कहीं मुख्य स्वर से, मुख्य गायक से ऊपर ना उठ जाए। ये भी उसे बड़ी झिझक, संकोच रहता है। उसे विफलता नहीं, उसकी मनुष्यता समझा जाना चाहिए। ऐसा नहीं कि वो गा नहीं सकते संगतकार, ये उनकी विफलता है, ये उनके गाते नहीं बनता तो वो, लेकिन ये उनकी मनुष्यता है कि हमारे यहाँ जो मुख्य गायक है इसकी ही आवाज़ सबसे ज़्यादा आनी चाहिए, हमारी आवाज़ धीमी रहे। हम इसको सहारा तो देंगे, लेकिन गाने में मैं हम, हम लोगों की आवाज़ या मेरी संगतकार कह रहा मेरी आवाज़ इनसे आगे नहीं होनी चाहिए। ये उसकी विफलता नहीं, ये तो उसकी मनुष्यता का पर्यायवाची है कि वो अपना, अपनी आवाज़ को धीमे रख रहा है और वो अपने मुख्य गायक की आवाज़ को उठाए रखता है। अब है इसका अर्थ, कवि के अनुसार संगतकार का महत्व केवल मुख्य गायक की सहायता के कारण ही नहीं, अपितु मानवीय गुणों के कारण भी है। मानवीय गुण क्या? अपनी आवाज धी, धीमी रखना।
मुख्य गायक जब उच्च स्वर से गाता है और उसकी आवाज तार सप्तक तक पहुंचते पहुंचते कैसी हो जाती है, ऊंची आवाज में गाने के कारण उसका गला बैठ जाता है, आवाज भर्राने लगती है, मतलब गले में फटने लगता है गला। उसकी प्रेरणा जब उसका साथ छोड़ देती है, उसका उत्साह कम होने लगता है, उसे ऐसा आभास होता है कि उसकी आवाज अब उसका साथ नहीं देगी, तब कहीं से संगतकार अपना प्रभाव दिखाने लगते हैं। संगतकार उसे प्रोत्साहित करने लगते हैं, तसल्ली देने लगते हैं। कहीं कहीं संगतकार अपना मुख्य गायक का साथ देकर एहसास कराने में समर्थ होता है कि मुख्य गायक अकेला नहीं है, हम लोग भी साथ में हैं। राग बता देता है कि राग बिगड़ चुका था, पर तुम उसे फिर भी गा सकते हो। संगतकार क्या बताता है, ठीक है बिगड़ा था, पर अभी हम गाते जा रहे हैं ना, आप भी गाइए। संगतकार में इतना संकोच अवश्य होता है कि कहीं उसकी आवाज मुख्य गायक की आवाज से तेज ना हो जाए, इतना तो अपने अंदर रखता है और उसको उठाने की, मतलब अपनी आवाज को ऊंचा ना उठाने की कोशिश जो उसकी, वो उसकी असफलता नहीं है, बल्कि ये उसकी मानवता है कि वो मुख्य गायक को अपना श्रद्धेय मानता है, अपना आदर आदरणीय मानता है कि ये गाने वाला है। तो संगतकार का यह भाव निश्चित ही प्रशंसनीय है कि वो अपने मुख्य गायक की आवाज को स्वयं की आवाज से दबने नहीं देता, बल्कि मुख्य आवाज की, मुख्य गायक की दबी हुई आवाज को अपनी ताल देकर या अपना स्वर देकर उसे वापस उठाता है। तो ये संगतकार का महत्व था यहाँ पर। अब इससे संबंधित प्रश्न है कि राख जैसा किसे कहा गया है और क्यों? तो राख जैसा कहने का तात्पर्य है कि जब आवाज कैसी होने लगती है, तार सप्तक तक जब पहुंच के गला बैठने लगता है, आवाज क्षीण होने लगती है, क्षीण होने की प्रक्रिया तुलना मतलब जो आवाज दबने लगती है, आवाज जाने लगती है, गला फटने लगता है, तो तार सप्तक तक पहुंचने के बाद क्षीण होने लगती है उसकी आवाज। तो इसी क्षीण होने वाली आवाज को कवि ने क्या कहा है, राख कहा है कि राख जैसा, राख जैसा कुछ गिरने लगता है, मतलब आवाज छूटने लगती है। तार सप्तक में जब बैठने लगता है उसका गला प्रेरणा साथ छोड़ती हुई उत्साह अस्त होता हुआ का भाव स्पष्ट कीजिए। तो तार सप्तक में जब वह गाता है, मुख्य गायक जब अपनी लय धुन के साथ आगे बढ़ता जाता है और उसका गला कहीं रु, रुकने लगता है, उसकी आवाज गला बैठने लगता है, उसकी ऊंची आवाज जो है वो भर्राने लगती है, आवाज भर्राने लगती है, उत्साह कम हो जाता है, ऐसा लगता है कि अब वो गा नहीं पाएगा, उसकी प्रतिभा कम होने लगती है। तब उसकी आवाज, जब उसकी आवाज उसका साथ छोड़ने लगती है, ऐसा उसे लगता है, ये भाव दिया गया है कि उसको ऐसा लगने लगता है कि अब मैं गाता जा रहा हूँ, अब मेरा गला बैठने लगा है, आवाज भरभराने लगी है, अब मेरे अंदर वो उत्साह नहीं रहा, अब मैं वो गाना नहीं गा पाऊंगा। तो ये पंक्तियां उस समय के लिए बताई गई हैं जब ऐसा मुख्य गायक को एहसास होता है।
आगे है, उसका गला में उसका किसके लिए प्रयुक्त हुआ है? उसका गला में उसका, उसका गला। अब यहाँ पर उसका गला में उसका किसके लिए आया है? तो उसका गला में उसका का प्रयोग मुख्य गायक के लिए हुआ है। मतलब उसका गला जब बैठने ऐसा करके ना, तो उसका मतलब मुख्य गायक का। अब अथवा इसके साथ कि बैठने लगता है उसका गला का आशय क्या है? बात वही है, दोनों का अर्थ वही निकलेगा कि बैठने लगता है, मतलब मुख्य गायक का गला जब गाते गाते कैसा हो जाता है, बैठने लगता है। आवाज, वो अपनी गाने की आवाज को जब उठा नहीं पाता है, उस काम में जब उसकी उठाने की ओढ़, मतलब जब उसको अपनी आवाज उठानी है ऊपर, तब उसका गला साथ नहीं देता है। तो ये उसका गला मुख्य गायक के लिए बोला गया है। अगला प्रश्न है, मुख्य गायक को ठाटस कौन बंधाता है और क्यों? तो मुख्य गायक को ठाटस कौन बंधाता है? संगतकार बंधाते हैं। क्यों बंधाते हैं? कि वो कहते हैं कि मैं, हम सभी आपके साथ हैं, आप अभी गाइए। तो मुख्य गायक को संगतकार ठाटस बंधाता है। संगतकार इंसानियत की भावना से प्रेरित होकर यह कार्य करता है, बताता है कि आप आप गा सकते हो। तो ये इंसानियत की भावना है, नहीं तो वो तो खुद ही गा जाए, पर इंसानियत की भावना से ये काम करता है कि आप गाइए। तो ये इंसानियत की भावना से प्रेरित होकर वो ऐसा काम करता है कि वो उनको सहारा देता है। इसके साथ अथवा एक और प्रश्न है, तार सप्तक क्या है? तार सप्तक, अब यहाँ पर तार सप्तक किसे कहा गया है? तो सर्वोच्च स्वर में गायन को तार सप्तक कहा गया है। जो तेजी से गाना गाया जाता है उसको कहा गया है तार सप्तक, सर्वोच्च स्वर में जो गाया जाता है। मंगलकार के माध्यम से कवि किस प्रकार के व्यक्तियों की ओर संकेत करना चाह रहा है? मंगलकार के माध्यम से कवि किस प्रकार के व्यक्तियों की ओर संकेत करना चाह रहा है? तो ऐसे व्यक्ति जो कि क्या कवि संगत संगतकार के माध्यम से तो अगला है, मुख्य गायक को ठाटस कौन बंधाता है और क्यों? तो मुख्य गायक को ठाटस कौन बंधाता है? संगतकार। और क्यों बंधाता है भाई? उसके अंदर मनुष्यता है, वो बंधाता है कि भाई गाई गाते रहिए। तो क्यों मानता है वो? अपने इंसानियत की भावना से प्रेरित होकर वो उनको ठाटस बंधाता है। आप चाहें तो यदि ज्यादा नंबर का प्रश्न आता है तो आप ये भी लिख सकते हैं, क्योंकि वह चाहता है कि अभी हम आपके साथ खड़े हुए हैं, आप स्वर को आगे बढ़ा सकते हैं और आप गा सकते हैं क्योंकि आप अकेले नहीं हैं। तो ये क्या हुआ, ये सीधा यहाँ पर शॉर्ट में मैंने दे दिया कि इंसानियत की भावना से बड़ा करना है तो आप इसी को और डिस्क्राइब कर सकते हो कि किस तरीके से बोल बोल रहा है, क्यों बोल रहा है, क्योंकि वो चाह रहा है कि अभी हम लोग साथ में हैं, आप गाइए, आप अकेले नहीं हो। अगला प्रश्न है, तार सप्तक क्या है? तार सप्तक शब्द का क्या प्रयोग हुआ है, मतलब क्या है इसका अर्थ? तो तार सप्तक का अर्थ होता है उच्च उच्च आवाज, सर्वोच्च स्वर में गायन को, जब ऊंची आवाज में, बिल्कुल तेज आवाज में जब गाया जाता है उसे कहते हैं तार सप्तक। अगला है, संगतकार के माध्यम से कवि किस प्रकार के व्यक्तियों की ओर संकेत करना चाह रहा है? तो संगतकार के माध्यम से कवि उन व्यक्तियों की ओर संकेत करना चाह रहा है जो दीवार की नींव की तरह अपनी तो कोई पहचान नहीं होती, किंतु वे दूसरों के लिए, दूसरों के अस्तित्व के लिए अपना अस्तित्व दांव पर लगा देते हैं, उनके नीचे दबे पड़े रहते हैं। ऐसे अनाम, जिनका नाम नहीं है, जिनको कोई पहचानता नहीं है, ऐसे अनाम व्यक्ति दूसरे लोगों की सफलता में पूरा सहयोग देते हैं। तो संगतकार के माध्यम से कभी उन लोगों की बात, जैसे हमने कई बार में ऐसी बात आती है तो मैं आपको कई बार कई क्लासेस में ऐसा बता चुकी हूँ कि हमने देखा कि ये बिल्डिंग बहुत सुंदर है, किसने, पहले तो किसकी है, उस मालिक का नाम दे दिया। अच्छा तो किसने ये बनाई है, तो उस बिल्डर का नाम दे दिया। ठीक, ये जिसने वो बनाने का पूरा ठेका लिया हुआ था उसका नाम दे दिया। पर नींव में रखने में जब उसकी शुरुआत हुई थी उस भवन के बनने में, अच्छा कौन सा मजदूर था, जो कौन कौन से मजदूर थे उनके नाम बताओ, ये कोई पूछता है क्या? नहीं पूछता। तो उस घर की नींव में जिन लोगों के हाथ लगे उनको किसी ने नहीं पूछा। तो संगतकार के रूप में कभी उन्हीं व्यक्तियों की बात कर रहे हैं कि वह है दीवार की नींव। दीवार की नींव का मतलब वही मकान की नींव, वह दीवार की नींव नींव जिसके बारे में कोई नहीं जानता, जिसके बारे में कोई नहीं पूछता। अब आप घर का ऊपर का आप डेकोरेशन देखते हैं, बढ़िया सुंदर है, इंटीरियर है, बाहर का भी बड़ा प्यारा लग रहा है, अच्छा सुंदर बंगला बना के रखा है, पर नींव कैसी है ये नहीं कोई पूछता। तो उस नींव की तरह है जिसकी अपनी कोई पहचान नहीं, जो दूसरों के अस्तित्व को बनाए रखती है, दूसरों के अस्तित्व को बनाए रखने के लिए जो स्वयं के अस्तित्व की चिंता नहीं करता, स्वयं के अस्तित्व को खो देता है। ऐसे अनाम व्यक्ति, ऐसे बेनाम व्यक्ति जिनका अपना कोई, जो अपने दूसरों के अस्तित्व के लिए अपना अस्तित्व दांव पर लगाते हैं, ऐसे अनाम व्यक्ति जो दूसरों की सफलता में पूरा सहयोग देते हैं, वो संगतकार है। अब बताइए, मैंने कहा ना कि गाने वाला खड़ा हुआ है, पीछे से लोग खड़े हुए, उन लोगों को किसने देखा?
नाम पूछा वहां पर एक एक एक, एक किसी ने कि बताइए संगतकार कौन थे? बिल्कुल नहीं, कोई नहीं पूछता। मुख्य गायक का नाम पूछ लेंगे। वो गाना यदि हम मूवी ले लें तो गाना किस पर गया है, कौन से हीरो हीरोइन थे जब ये गाना, या अभिनेता अभिनेत्री, उनका नाम याद रहेगा, मूवी का नाम याद रहेगा। ज्यादा हुआ तो गायक का नाम भी याद रहता, पर उसके साथ कितने लोगों ने सहयोग दिया ये हमें याद नहीं रहता है। हम याद करना ही नहीं चाहते ना। तो वही संगतकार है जो मुख्य गायक को उभारने के लिए पीछे से अपनी आवाज दे रहा था, जिसका अपना कोई अस्तित्व नहीं था, जिसका अपना कोई नाम नहीं था, लेकिन दूसरों के अस्तित्व में और दूसरों का नाम उठाने के लिए जो सहयोग देता रहा, कवि ने संगतकार के माध्यम से उन लोगों की बात की है जो लगे रहते हैं दूसरों को उठाने में। मुख्य उनकी ही भूमिका होती है और उठ कोई और ऊपर जाता है और उन भूमिका वालों को कोई नहीं पूछता। तो वो बात यहाँ पर बताई गई है। अगला प्रश्न है, संगतकार जैसे व्यक्ति संगत संगीत के अलावा और किन किन क्षेत्रों में दिखाई देते हैं? अब देखिए, मैंने कहा था ना आपसे शुरुआत में कि संगतकार कई प्रकार के होते हैं, जैसे जिनकी हम संगति करते वो तो हैं ही संगतकार। तो और किस किस क्षेत्र में, तो हम कह सकते हैं, ये मैं आपको बता रही हूँ पहले कि आप लिख सकते हैं कि मकान के निर्माण में, किसी भी फैक्ट्री या किसी भी कंपनी जो ऊपर तक उठती चली जा रही है उसमें जो पहला एम्प्लॉय जिसने काम किया या फिर वह वहां के लोगों के बीच में। और हम हर क्षेत्र में जाए तो हम सरकार बनाते हैं, हम जनता को कौन पूछ लेता है कि बताइए किस किस ने वोट दिया, बस वो तो बन गए, उसके बाद कोई पूछ नहीं। तो हम सभी संगतकार में ही चले जाते हैं। देखिएगा, संगतकार जैसे व्यक्ति प्रायः सर्वत्र मिल जाते हैं। बिल्कुल ऐसा शायद ही कोई क्षेत्र होगा जहां पर संगतकार ना मिले। बिल्कुल सही बात है, हर जगह, क्योंकि हर व्यक्ति ऊपर उठ रहा है तो किसी के सहयोग से ही तो ऊपर उठ रहा है। उदाहरण के लिए युद्ध क्षेत्र में अपने प्राणों की आहुति देने वाले वीर सैनिक की वीरता का श्रेय सेना के उन अधिकारियों को मिलता है जो केवल नीति निर्धारित करते हैं। बिल्कुल सही बात। सबसे पहली तो यही थी जो हम भूल गए कि जो युद्ध क्षेत्र में जिसने अपने प्राणों की बाजी लगा दी उसको कोई नहीं पूछने वाला, पूछने वाला किस, जिसने युद्ध नीति तैयार की थी, जिसने वो रणनीति तैयार की थी उसको पूछ लेते हैं, लेकिन वो सैनिक कौन ये नहीं। राज, अभी मैंने बोला राजनीतिक क्षेत्र में संगतकारों की पंक्ति सबसे लंबी होती है। ऊपर तक सरकार बनाने में मंत्री, जनता, फिर मंत्री, संत, सबका रोल है। सामान्य जनता और कार्यकर्ताओं द्वारा किए गए प्रयास का श्रेय उच्च नेताओं को मिलता है, लेकिन मैंने कहा ना जनता को कौन पूछने आता है कि तुमने किसको दिया, मैंने मे, मेरा एक वोट गया इसलिए आप बने, एक वोट नहीं देते एक वोट कम हो जाता दूसरी सरकार से आपका। उस एक एक वोट की कीमत तो है, पर वो एक वोट जिसने दिया उनकी क्या कीमत, उनको कोई पूछने आ रहा नहीं। तो हम संगतकार हैं उस सरकार को बनाने में।
शैक्षिक क्षेत्र भी संगतकारों से अछूता नहीं है। जिस शिक्षा के क्षेत्र में हम खड़े हुए हैं वो भी संगतकारों से अछूता नहीं है। अपने दायित्व का निर्वाह करने, करते हुए अनेक अध्यापक और प्राचार्य के लिए संगतकार की भूमिका निभाते हैं। बिल्कुल सही बात। जिस हम शिक्षा के क्षेत्र में हम टीचर खड़े हुए हैं, हम भी जिनके लिए काम कर रहे हैं उस प्राचार्य का नाम हो रहा है या उस संस्था का नाम हो रहा है, वो उच्च उठ रहा है। पर वो संस्था का नाम क्यों हो रहा है? क्योंकि इतने शिक्षक जी तोड़ मेहनत करते हैं। वो प्राचार्य क्यों उच्च श्रेणी पर जा रहा है? क्योंकि उनकी टीम ने उसके, उनके कहे अनुसार कार्य किया, इसीलिए। तो वो क्या हो गई सारी टीम? संगतकार। हमारी आवाज ऊंची ना चली जाए, हम उनसे आगे ना बढ़ जाएं, हम उनके ही पीछे रहें, यही तो हम सारे संगतकार हैं। चाहे हम युद्ध के मैदान में बाजी लगाने वाला वीर हो, सरकार को बनाने वाली आम जनता हो, विद्यालय को या किसी भी इंस्टीट्यूट को उठाने वाले जो लोग हों, वो सब के सब संगतकार हैं। श्रेष्ठ पूजनीय कहे जाने वाले उच्च सुप्रसिद्ध साधु संतों की प्रसिद्धि में उनके शिष्यों की भी भूमिका होती है। कोई भी साधु उच्च मार्ग पर, अच्छे मार्ग पर जा रहा, ऊंचे सिंहासन पर बैठ गया, उसको ऊपर तक बिठाने में किसका योगदान था? उसके शिष्यों का। नहीं करते वो प्रचार, नहीं जाते वो गुरु की शरण में, ना बनाते अपने ढेर सारे शिष्यों का एक झुंड, तो क्या बन पाते वो गुरु श्रेष्ठ? नहीं। तो ये सभी संग, और भी ऐसे कई क्षेत्र हैं जो अछूते शायद रह गए हों, जहां आपको याद आता है कि और भी ऐसी जगह है जहां पर बाकी लोग के बारे में कोई नहीं पूछता, एक व्यक्ति के बारे में पूछता है, तो आप बिल्कुल इसमें ऐड कर सकते हैं। अगला प्रश्न है, संगतकार किन किन रूपों में मुख्य गायक गायिकाओं की मदद करते हैं? बहुत सारे रूपों में करते, गाने में भी करते हैं, बजाने वाले रूप में भी करते हैं। देखिए मुख्य भूमिकाएं क्या है, कुछ इस प्रकार की भी होती है कि मुख्य गायक और गायिका के स्वर में अपना स्वर मिलाकर वो प्रभावपूर्ण करते हैं उसको, गाने को। मुख्य गायक गायिका के भटक जाने पर उनको स्थायी जो मूल स्वर है उससे जोड़े रखते हैं। उनके स्वर में स्वर मिलाकर मुख्य गायक गायिका को अनुभूति कराने में सफल हो जाते हैं कि मुख्य गायक या गायिका अकेला नहीं है। मुख्य गायक गायिका के तार सप्तक में चले जाने पर या तेज ऊंचे स्वर में चले जाने पर स्वर को संभालने का काम करते हैं कौन? संगतकार। संगतकार मुख्य गायक गायिका के प्रभाव को बनाए रखने के लिए पूर्णतः तत्पर हो जाते हैं। तो मुख्य गायक गायिका गाने वाले जो गायिका है उनके स्वरों को देकर क्या करते हैं, प्रभावपूर्ण गाना बनाते हैं। मुख्य गायक गायिका जब भटक जाते हैं तो उनके मूल स्वर को बांधे रखता है संगतकार। जब मुख्य गायिका के स्वर में या गायक के स्वर में स्वर मिला के अनुभूति कराता है कि आप अकेले नहीं हो। जब तार सप्तक में ऊंचे स्वर में चला जाता है तब वहां पर उनके स्वरों को संभालता है संगतकार। तो संगतकार गायक गायिका के प्रभाव को पूर्णतः बनाने के लिए तत्पर रहता है कि कहीं ऐसा ना हो कि हमारे मुख्य गायक का कहीं स्वर बिगड़ जाए।
तो ये उसके सारे गुण होते हैं। भाव स्पष्ट कीजिए। और उसकी आवाज में जो एक हिचक साफ सुनाई देती है या अनेक स्वर को ऊंचा ना उठाने की जो कोशिश है, उसे विफलता नहीं, उसकी मनुष्यता का पर्याय या मनुष्यता समझा जाना चाहिए। ये किसकी बात है कि संगतकार अपने मुख्य गायक का साथ देते हुए इस बात का संकोच अवश्य रखता है कि कहीं उसकी आवाज मुख्य गायक की आवाज से ऊंची ना हो जाए। वो अपनी आवाज को नीचे रखता है, नीचे रखना उसकी कोई असफलता नहीं, बल्कि ये तो उसकी मनुष्यता का प्रतीक है। यहाँ पर जो मुख्य गाने वाला है उसकी आवाज ही तीव्र जानी चाहिए। कवि के अनुसार संगतकार की आवाज में संकोच स्पष्ट सुनाई देता है कि यह उसकी अयोग्यता ना होकर ये तो उसकी मुख्य गायिका के प्रति अपने श्रद्धा के भाव होते हैं। इसी श्रद्धेय भाव के कारण वह सतर्क रहता है कि कहीं उसकी आवाज मुख्य गायक या गायिका की आवाज से ऊंची ना हो जाए, उसके मुख्य गायक की पहचान, उसका अस्तित्व कम ना हो जाए। कवि ने संगतकार को ऐसे संकोच को उसकी विफलता ना कहकर उसकी मानवीय गुणों से संपन्नता का प्रतीक बताया है। तो ये संगतकार के अंदर ये संकोच साफ दिखाई देता है। ये संकोच दिखाना उसके मानवीयता के गुण होते हैं कि मुख्य गायक गायिका से उसकी आवाज कहीं ऊंची ना हो जाए, उसके मुख्य गायक गायिका का अस्तित्व ना कम हो जाए। ये उसकी असफलता का कारण नहीं कि वो धीमे गाता है, ये तो उसके अपने गायक के प्रति, अपने <clears throat> मुख्य गायक के प्रति श्रद्धा और आदर के भाव होते हैं। साथ ही ये उसके मानवीय गुणों से वह पूर्ण है कि वह याद रख रहा है कि यहाँ पर मुख्य गायक कौन है। अगला प्रश्न है, किसी भी क्षेत्र में प्रसिद्धि पाने वाले लोगों को अनेक लोग तरह-तरह से अपना योगदान देते हैं। बिल्कुल सही बात है। कई क्षेत्रों में प्रसिद्धि पाने वाले, जैसे अभी एक और प्रश्न आया था कि बताओ संगतकार कहाँ कहाँ मिलते हैं, तो जिस भी क्षेत्र में इंसान प्रसिद्धि पाएगा उसकी प्रसिद्धि में अकेला कभी उसका हाथ नहीं होता। कई कदम उसके साथ चलते हैं या उसके पीछे चलते हैं, कई हाथ उसको पीछे से सहारा देते हैं। अकेला कोई भी व्यक्ति आगे नहीं बढ़ सकता, ये बात याद रखना। आप भी पढ़ाई करते हैं, आप कहोगे मैम हम अकेला याद करते हैं, पर आपको विद्या, आपको जो दुनिया में लाए आपके माता पिता, आपको अच्छा शुरू से ही संस्कार दिए माता पिता ने, फिर एक अच्छा विद्यालय आपको दिया, एक अच्छे अच्छे टीचर्स आपको दिए, और आज तो ये ऑनलाइन का समय है तो आपको ये भी देते हैं कि देखिए भैया एक नई अकेडमी आ चुकी है या फिर नए टीचर यहाँ मिलेंगे और हम नए तरीके से पढ़ते हैं। ये सब कुछ जो आपको मौजूद हुआ है तो इनमें कितने सारे लोगों का हाथ है, माता पिता का हाथ है, घर के अन्य सदस्यों का हाथ है, आपके मित्रों का भी हाथ है, आपके टीचर्स का भी हाथ है, तब जाके आप पढ़ पा रहे हैं। तो कई लोगों का हाथ होता है। कोई एक उदाहरण देकर इस कथन पर अपने विचार व्यक्त कीजिए। देखिए उदाहरण बहुत सारे हैं और आप भी दे सकते हैं। यहाँ एक उदाहरण देख लेते हैं। ख्याति प्राप्त लोगों का जीवन देखने से ज्ञात होता है कि वे दूसरों का सहयोग पाकर ही सफलता के शिखर पर पहुंचे हैं। सत्य बात है ये तो।
शिखर को नहीं तो छूने में समर्थ हुए, नहीं तो नहीं हो पाते। सामान्य परिवार से संबंध रखने वाला बालक चंद्रगुप्त चाणक्य का सहयोग प्राप्त करके ही शक्तिशाली सम्राट बना था। यदि चाणक्य अपनी नीतियों से उन्हें ज्ञान ना देते, चाणक्य उनके गुरु ना बनते, तो क्या सामान्य परिवार में जन्म लेने वाला चंद्रगुप्त मौर्य क्या श्रेष्ठ शासक बन सकता था? राम भक्त शिरोमणि तुलसीदास एक विपन्न, एक गरीब परिवार के बालक थे। नर नर हरिदास जैसे यदि संत गुरु उन्हें ना मिलते तो जिनकी प्रेरणा पाकर वो धन हुए हैं, कि सहयोग से धन हुए, तो क्या कभी वो आज वो आज हम उन्हें पढ़ रहे होते? यह जानना कि संसार में दूसरों का सहयोग पाकर जीवन पथ पर कितने लोग अग्रसर हुए हैं, उससे अधिक महत्वपूर्ण यह जानना है कि सहयोग करने वालों के प्रति अंत तक कितने लोग कृतज्ञ बने रहे। यही, यस, यही सत्य, यही बात जानने योग्य है। हर व्यक्ति के पीछे हाथ है, हर व्यक्ति के पीछे सहारा है, हर व्यक्ति के पीछे कदम है। चाहे वो चंद्रगुप्त मौर्य रहे हो तो चाणक्य का सहारा, तुलसीदास तो नरहरिदास का सहारा, किसी भी प्रकार के व्यक्ति को आप उठा लो। लेकिन यहाँ पर कवि कह रहा है कि याद रखना, ये तो सबको पता है कि पीछे से लोग आ, आए होंगे, लेकिन बात तो जब है कि कितने लोगों ने अपने साथ वाले लोगों के प्रति सम्मान, आदर और एक एहसान वाला भाव रखा कि ये ना होते तो हम ना होते। ये बात जानना बहुत जरूरी कि कितने लोग उनके आभारी बने रहे। अगला प्रश्न है, कभी-कभी तार सप्तक की ऊंचाई पर पहुंचकर या सर्वोच्च गाय, गाने की ऊंचाई पर पहुंचकर मुख्य गायक का स्वर बिखरता नजर आता है। बिल्कुल हो जाता है, लंबा ताल खींचेंगे, ऊंचा स्वर ले जाएंगे तो कहीं-कहीं लड़खड़ा जाता है स्वर। उस समय संगतकार बिखरने से बचा लेता है, करेक्ट। इस कथन के आलोक में संगतकार की विशेष भूमिका बताइए। तो उस समय संगतकार की विशेष भूमिका ये कि आप लड़खड़ाइएगा नहीं, हम साथ में हैं, आप अकेले नहीं हो। मुख्य गायक अपनी आवाज को ऊंची करते हुए तार सप्तक तक ले जाते हुए कई बार लड़खड़ा जाता है, आवाज बिखरने लगती है, स्वर बैठने लगता है, स्थिति बिगड़ती हुई सी नजर आती है। संगतकार उस समय मुख्य गायक की स्थिति को समझता है, बिखेरने से उसे बचा लेता है और बिखेर से बचा लेने का पर ही यह भूमिका वो निभाता है कि बताता है कि आप अकेले नहीं हो। तो बिखरे हुए स्वरों को समेटने का कार्य कौन करता है, बचाने की भूमिका कौन निभाता है, संगतकार निभाता है। ठीक, जब आवाज ऊंची पहुंचती है, बिखरने लगता है, तो इस कथन के आलोक संगतकार की विशेष भूमिका क्या है कि वह बिखरे हुए स्वरों को समेट कर आगे बढ़ता है। रचना और अभिव्यक्ति। कल्पना कीजिए कि आपको किसी संगीत या नृत्य समारोह का कार्यक्रम प्रस्तुत करना है, सोचिए, और आपके लेकिन आपके सहयोगी कलाकार किसी कारणवश नहीं पहुंच पाए, ऐसे में अपनी स्थिति का वर्णन कीजिए, आपको कैसा लगेगा? आपके साथ वाले जो लोग हैं वो आपका सहयोग देने वाले हैं। आपको किसी नृत्य समारोह या संगीत समारोह में आपको गाना है, आपके साथ वाले लोग नहीं पहुँचे। एक धार्मिक उत्सव में मुझे प्रवचन करना था, प्रवचन का निश्चित समय निकट आ रहा था। मंच पर कार्यकर्ता उत्साह से व्यवस्था में जुटे थे, किंतु मेरी घबराहट बढ़ रही थी। मेरा साथ देने वाले आचार्य जो वहाँ पर थे, आने वाले थे, अभी तक नहीं आए थे। विलंब क्यों हो रहा था पता नहीं चल पा रहा था। एक एक पल भारी हो रहा था। समय बीता और मंच से कार्यक्रम आरंभ करने की सूचना दे दी गई। मैं मंच पर पहुँचा, वाचक की भूमिका प्रस्तुत कर रहा था। मन ही मन आचार्य के आने की ईश्वर से प्रार्थना कर रहा था। दृष्टिपथ की ओर बार बार नजर आ जा रही थी। इसी बीच आचार्य आते दिखाई दिए। ऐसा लगा कि टिमटिमाता दीपक पुनः स्नेह पाकर, स्नेह रूपी तेल पाकर जल उठाओ। बिल्कुल आप किसी संगीत समारोह में जा रहे हैं, यहाँ पर संगीत और आ, किसी नृत्य समारोह की बात हो रही है और यहाँ पर उन्होंने दिया है कि ऐसी स्थिति में तो वो कह रहे हैं कि जब हम ऐसी स्थिति आ जाती है कि हम किसी संगीत समारोह में जा रहे हैं, उस समय हमारे अंदर इस तरह के भाव आ जाएँ कि हमें नृत्य करना है, नृत्य में जो मेरा साथ देने वाले लोग हैं वो नहीं आ रहे हैं, मैं उनके साथ ही ताल से ताल मिला पाऊँगी, क्या होगा? तो नजरें उन्हीं पर टिकी होंगी और यदि वो दिख जाते हैं तो हमें जान में जान आ जाती है। अगला है, ऐसी स्थिति में आप कैसे सामना करेंगे? तो ऐसी स्थिति में हम परिस्थिति का आकलन करूँगा कि क्या करना चाहिए। कार्यक्रम को स्थगित करने के लिए आग्रह करूँगा, लोगों से से हुए कष्ट के प्रति सम्यक क्षमा मांगूँगा। अवसर मिलते ही वहाँ से खिसकना उचित समझूँगा, क्योंकि अधिक देर स्थिति में वहाँ रुकना स्वास्थ्य और मर्यादा के लिए उचित ना होगा। तो कह रहे हैं कि जब ऐसा ना हो, देखिए कई बार ऐसी परिस्थिति आ जाती तब हम क्या करते हैं, तो अपना कार्यक्रम रोक देंगे, क्योंकि हमारे साथ वाले हमारा सहयोग दे पाएँगे। अकेला खींचने की तो आदत नहीं है ना, अकेला नाच सकते हैं, क्योंकि हमने वो ग्रुप अपने चार लोगों को साथ में रखा था। तो उस समय कार्यक्रम बिगड़ने से अच्छा या हमारा प्रभाव कम हो जाए, इससे अच्छा वो कह रहे हैं कि हम वहीं उसे स्थगित करने की कोशिश करेंगे कि वहाँ से हमें निकल जाना चाहिए। वहाँ के लोगों से सबसे बड़ी बात कि हमें क्षमा मांग लेनी चाहिए कि हम ये कार्य आगे अब नहीं कर पाएँगे, हम हमारा नाम यहाँ से हटा दिया जाए, हमारी टीम अभी नहीं आई है। आपके विद्यालय में मनाए जाने वाले सांस्कृतिक समारोह में मंच के पीछे काम करने वाले सहयोगियों की भूमिका पर एक अनुच्छेद लिखिए। जब आपके विद्यालय में कोई काम हो रहा हो, कोई सांस्कृतिक कार्यक्रम मनाया हो, मंच के पीछे सहयोग बिल्कुल उनका बहुत बड़ा रोल होता है। जब विद्यालय में सांस्कृतिक कार्यक्रम मनाया जाता है तो जो भाग लेने वाले व्यक्तियों की कुशलता पर निर्भर नहीं करती का, का जो समारोह है। लेकिन देखिए, जैसे मैं आपको बता रही हूँ, मान लो आपको कोई प्रॉप्स मंगवाना है, आपका स्टेज पीछे से कैसा सजा है, कौन कौन सी आपको आवाज़ निकालनी निकलवानी है, या फिर कौन सा सामान आना है, कौन सा यहाँ से जाना है, ये कौन करता है? स्टेज के पीछे वाले लोग। आप क्या अपना प्रोग्राम छोड़कर, क्या आप अपना डांस अपना नृत्य छोड़कर क्या आप वो सारे सामान हटाएँगे? नहीं। तो यहाँ पर देखिए, कि विद्यालय में मनाए गए सांस्कृतिक समारोह की सफलता से यह ज्ञान हो गया है कि समारोह की सफलता केवल समारोह में भाग लेने वाले लोगों से नहीं होती। समारोह की सफलता का यथार्थ सही श्रेय जो जाता है वो समारोह की व्यवस्था करने वालों पर जाता है। एक सहयोगी समारोह के प्रारंभ होने से लेकर समारोह संपन्न होने तक इनके बिना अच्छे से अच्छे कलाकार के देखिए व्यवस्था चरमरा जाएगी यदि व्यवस्था करने वाला ना हो। टेंट किसको लगाना है, लाइट किसको लगानी है, फिर यहाँ से ये सामान ले जाना, ये कौन ले जाएगा, यहाँ पर लाइन आनी है, कैसे हो गई, यहाँ पर किसी को बताना है कि अब आप, ये सारे लोग जो व्यवस्था में लगे होते हैं। गाना गाने वाला या नृत्य करने वाला तो अंत में जाके खड़ा हो जाता और अपना प्रोग्राम कर देता है और वापस आ जाता है। उसके बाद जो मंच पर सामान था उसको समेटना, बाद में मंच को पूरे तरीके से हटाना, सामान यथावत रखना, ये कौन करता है? ये सारा काम वहां पर रहने वाले जो मंच के पीछे वाले व्यक्ति हैं वो करते हैं, कार्यक्रम को संभालने वाले करते हैं। तो कार्यक्रम को करने वाला तो कार्यक्रम करके चला जाता है। किसी समारोह की सफलता में जितना महत्व कुशल कलाकारों का होता है उतना ही महत्व कुशल सहयोगियों का भी होता है। हम अपनी टीम के साथ क्यों दो चार लोग ऐसे भी रखते हैं, जैसे हम कोई टीम बना के जा रहे हैं तो उसमें से चार लोग तो ठीक है नृत्य करने वाले हो गए, चार और हैं क्यों? कॉस्ट्यूम आपको देखना है, ज्वेलरी आपको देखनी है, हमारी ये प्रॉप्स हैं, इनको ले जाना है, इनको उठाना है, फिर वहां पर जाके मुझे बताना है कार्यक्रम, ये ये कौन है, ये सही। अगर ये ना होते तो अकेला तैयार हुआ व्यक्ति भले वो चार ही क्यों ना हो, वो भागा दौड़ी नहीं कर पाते। तो हमेशा कलाकार तो महत्व रखता ही है, लेकिन उससे उससे ही बराबर महत्व रखते हैं वो सहयोगी, जिनके बिना कार्य हो ही नहीं सकता। कुशल और अभ्यस्त सहयोगियों के अभाव में व्यवस्था कुव्यवस्था में बदल जाती है और समारोह उपहास में बदल जाता है। तो हमेशा आपके सुंदर घर के लिए उन मजदूरों को याद रखिए, आपके समारोह में उन सहयोगियों को याद रखिए। यदि वो ना होते तो सुंदरता छलकती ही नहीं, दिखती भी नहीं, उपहास हो जाता, मजाक बन जाता। तो यहाँ पर अगला प्रश्न है, किसी भी क्षेत्र में संगतकार की पंक्ति वाले लोग प्रतिभावान होते हुए भी मुख्य या शीर्ष स्थान पर क्यों नहीं पहुंच पाते? वही मानवता है उनकी। संगतकार की पंक्ति पाने वाले लोग प्रतिभावान होते हैं लेकिन शीर्ष पर नहीं पहुंच पाते, क्योंकि सदैव सहायक के रूप में काम करने वाले व्यक्ति की वैसे ही संकुचित धारणा हो जाती है, आदत बन जाती है कि कहीं उसकी प्रतिभा का प्रदर्शन मुख्य या अकेले में संकोच यदि उसे रहता है कि प्रतिभा का प्रदर्शन करने में संकोच रहता है, उसके स्वभाव में साहस का भी अभाव हो जाता है, क्योंकि वह उस मुख्य गायक से आगे ना निकल जाए। उस मुख्य गायक के में के अनुसार इतना योग्य और सतर्क होता है कि संगतकार को मुख्य गायक की भूमिका में आने का अवसर ही नहीं देता, जिससे वो संकुचित स्वभाव के बने रहते हैं।
तो संगतकार की पंक्ति वाले लोग प्रतिभावान होते हैं, लेकिन उनके अंदर ये संकोच की भावना होती है कि वो मुख्य गायक से आगे ना निकल जाएं। तो मुख्य गायक जो गाता है उसके संकोच में ये लोग पीछे बने रहते हैं, उनमें संकोची स्वभाव आ जाता है। बस यही कारण होता है उनके स्वभाव के कारण जो उनको दिया जाता है, ये स्वभाव दिया ही जाता है। सदैव सहायक के रूप में काम करते रहने से उनकी वैसी ही संकुचित धारणा हो जाती है। वो अपनी प्रतिभा का प्रदर्शन करने में अकेले में संकोच अनुभव करते हैं और उनके स्वभाव में भी साहस का अभाव हो जाता है। ये सारे कारण हो जाते हैं क्योंकि वो हमेशा संगतकार बने रहे, इसीलिए वो अपने शीर्ष स्थल तक, ऊंचाई तक नहीं पहुंच पाते हैं। यह हमारा पाठ समाप्त। मैंने पहले ही आपसे कई बार कहा, पाठ में हम खो जाते हैं कि समाप्ति का एहसास ही नहीं होता है। तो पाठ आपने समझा, संगतकार में आज बाकी बहुत कुछ सुनने, समझने, देखने मिला। बहुत सारे प्रश्न थे, कुछ प्रश्न जो हमें बड़े जाने चाहिए हमने छोटे भी आपको दिखाए हैं। फिर मैंने आपको बताया कि आप उन्हें बड़ा कर सकते हैं, ठीक है। अगर आपको पाठ समझ में आ गया है तो प्रश्न के जो नंबर आएंगे कि इतने मार्क्स का ये प्रश्न है, उसके हिसाब से आप उसका विस्तार दे सकते हैं। आपको समझ में आ गया संगतकार की भूमिका, आपको समझ में आ गई मुख्य गायक की भूमिका, संगतकार संगतकार क्यों रह गया, मुख्य गायक में संगतकार का क्या रोल है, ये सब कुछ आपको पता है। तो आप आसानी से उसको बना सकते हैं, आप आसानी से उसको लिख सकते हैं, बड़े रूप में, छोटे रूप में, दो पंक्ति में, चार पंक्ति में, ये आपके ऊपर है। हमारा तो यही उद्देश्य है कि जो आपको समझाया जाए तो आप उसके प्रश्नों का जो चुनाव, उत्तर का जो चुनाव करें वो अपने अंकों के अनुसार करें, क्योंकि और आपसे आता आ भी जाए छोटा और बड़ा करना, क्योंकि यही तो हमारा उद्देश्य है कि इतने ध्यान से सुनो, इतने ध्यान से हमको सुनो और पढ़ो कि आप अपने अनुसार भी उत्तरों को दे पाओ। क्योंकि हमने पाठ पढ़ा था Step Up Academy में कि ये इस तरीके का पाठ था, अब तो हम यूं लिख देंगे। तो उम्मीद ही हमारा ये, ये इसी उम्मीद पर हम कार्य किए हैं कि आप हमारा इसी प्रकार सहयोग भी देते रहें। कहीं शंका हो तो शंका के समाधान के लिए वेबसाइट पर जाइए, वहाँ कमेंट बॉक्स मतलब विजिट कीजिए और हमारे चैनल का जो कमेंट बॉक्स है उसमें कमेंट भी आप कर सकते हैं। आपको जो समझ में नहीं आया है पूछ सकते हैं, लेकिन क्यों समझ नहीं आया, क्या इससे संबंधित कोई बात हो चुकी है, यदि कोई ग्रामर का भाग आता है तो उसके लिए तो विजिट करना पड़ेगा। बाकी आप देख ही पा रहे हैं कि बहुत कुछ नए कोर्स भी आ चुके हैं, आने वाले हैं, जिन पर आपको भी फोकस करना है, क्योंकि आप भी आगे बहुत सारे कोर्स करोगे। तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब और शेयर करेंगे तो आपको भी लाभ होगा, और यहाँ पर जो पढ़ने वाले हैं और पढ़ाने वाले हैं उनको भी ये मालूम होगा कि पढ़ने वाला पर जो जिसको पढ़ना है उसको चाहिए क्या है। तो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कीजिए, बाकी लोगों तक भी बात पहुंचेगी और बाकी लोग भी लाभ प्राप्त कर पाएंगे। Thank you.